वलसाड के मोगरावाडी जोन में रेलवे अंडरपास को स्थायी रूप से बंद करने के लिए पिछले सप्ताह रेलवे सेक्शन अधिकारी ने संबंधित विभागों को भेजी गई नोटिस का मुद्दा वहां पर स्थायी 35000 लोग की आबादी के लिए एक चर्चा का विषय बन गया है। इस प्रश्न के निराकरण के लिए कलेक्टर की बैठक रेलवे व नगर पालिका के अधिकारियों के साथ हुई, जिसमें वैकल्पिक व्यवस्था होने तक इस अंडरपास को जारी रखने का आग्रह कलेक्टर ने रेलवे से किया था। आपको बता दें कि मोगरावाड़ी और अब्रामा जोन पारडी सांढ़पोर के लोग वर्षों से इस रेलवे अंडरपास का उपयोग करते आ रहे हैं। 11 मई को वरिष्ठ अनुभाग अधिकारी ने मोगरावाड़ी के अंडरपास को स्थायी रूप से बंद करने की सूचना नगर पालिका, कलेक्टर, मामलातदार, पुलिस व्यवस्था को नोटिस के माध्यम से दी थी। हालांकि रेलवे के इस रवैये से नगर पालिका के विपक्ष नेता गिरीश देसाई, जिला पंचायत के विपक्ष नेता भोलाभाई पटेल, सदस्य संजय चौहान, जाकिर पठान, विजय पटेल और अन्य के साथ साथ मोगरावाड़ी, अब्रामा और पारडी सांढ़पोर क्षेत्र के लोग नाराज हो गए, जिसको लेकर गुरुवार को कलेक्टर आर आर रावल ने प्रांतीय अधिकारी नीलेश कुकड़िया, रेलवे अधिकारियों, पालिका सीओ जे यू वसावा और इंजीनियर हितेश पटेल के साथ एक बैठक बुलाई थी, जिसमें नगर पालिका ने यह मुद्दा उठाया था कि यह अंडरपास 35000 लोगों के लिए एक जीवन रेखा समान है, जिस पर रेलवे की ओर से रेलवे अधिकारियों ने सेफ्टी ऑडिट विभाग का एक पत्र का हवाला देते हुए इस अंडरपास को फिर से बनाने और इसी कारण इसे स्थायी रूप से बंद करने के लिए रेलवे के निर्णय को प्रस्तुत किया था, जिस पर कलेक्टर ने कहा था कि यह अंडरपास जन कल्याण का प्रश्न है और वैकल्पिक स्रोत मिलने तक इसे जारी रखने का भी आग्रह उन्होंने किया था।